नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम करेंगे Worksheet नंबर एक सौ बहत्तर। ये हमारी हिंदी की कार्यपत्रिका होने वाली है 18 फरवरी 2021 की। इधर बच्चे अपनी क्लास का सेक्शन, यहाँ पर अपना नाम और यहाँ पर अपने टीचर का नाम लिखेंगे। आज हम फिर से अपनी हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम से पाठ मुफ्त ही मुफ्त से Worksheet करने वाले हैं। तो अगर आपने ये पाठ नहीं पढ़ा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप इस पाठ को पढ़ सकते हैं। चलिए अब इस Worksheet को करना शुरू करते हैं। नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप? आपको याद है ना कि भीखू भाई नारियल की खोज में कहाँ कहाँ गए थे और किस किस से मिले थे? आइए देखते हैं कि आपको भीखू भाई का नारियल पाने का सफर कितना याद है। तो यहाँ पर हमारी स्टोरी से ही नीचे कुछ क्वेश्चंस होने वाले हैं। अगर आपने स्टोरी नहीं पढ़ी है तो आप पहले ये स्टोरी ज़रूर पढ़ें, उसके बाद ये Worksheet करें। चलिए प्रश्न नंबर एक में वो पूछ रहा था कि नीचे दिए गए वाक्यों को बोलकर पढ़िए और बताइए कि कहानी में ये वाक्य किसने किससे कहे थे। तो देखिए, अगर आपने कहानी नहीं पढ़ी होगी तो आप ये नहीं बता पाएंगे। ठीक है, चलिए हमें करना क्या है, यहाँ पर हम कुछ वाक्य दिए हैं, कुछ डायलॉग्स हमें बताए हैं। हमें ये बताना है कि ये डायलॉग किसने कहा था और किससे कहा था। तो देखिए, पहला डायलॉग क्या था, सच जितना चाहूं ले लूं। तो ये वाक्य किसने कहा था? ये कहा था भीखू भाई ने। और किससे कहा था? माली से कहा था। ठीक है, वैसे ही दूसरा वाक्य देखते हैं, यहाँ पर क्या लिखा है, काका यह कोई पूछने वाली बात है, केवल पचास पैसे। तो ये किसने कहा था? ये कहा था नाव वाले ने। ठीक है, और किसको कहा था? भीखू भाई से कहा था। ठीक है, वैसे ही तीसरा सेंटेंस देखते हैं, यहाँ पर क्या लिखा है, खाना है तो जाना है। तो ये किसने कहा था? लाभूबेन ने। ठीक है, और किसको कहा था? भीखू भाई से कहा था। ठीक है, तो इस तरीके से डायलॉग हमें बताने थे कि किसने कहे थे और किससे कहे थे। चलिए अब आ जाते हैं प्रश्न नंबर दो पर। यहाँ पर क्या लिखा है कि इस कहानी के मुख्य पात्र भीखू भाई हैं, उनकी कोई दो विशेषताएं बताइए। तो देखिए कह रहा है कि ये कहानी जो है इसमें मेन कैरेक्टर कौन है, ये कहानी किसके बारे में, भीखू भाई के बारे में है। तो हमें उन्हें उनकी कोई भी दो विशेषताएं बतानी होंगी। तो देखिए, एक तो क्या है कि वो कंजूस थे, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, कंजूस। ठीक है, वो बिल्कुल भी पैसे खर्च करना नहीं चाहते थे। दूसरा वो क्या थे, वो बड़े ही मेहनती थे। देखो हमने देखा ना कि वो एक जगह से दूसरी जगह इतनी दूर तक वो चल चल के गए, उन्होंने बहुत मेहनत करी, ठीक है, नारियल पाने के लिए। हालांकि उसका कारण कुछ भी हो सकता है, लेकिन मेहनत तो उन्होंने की ना। ठीक है, तो यहाँ पर हम मेहनती भी लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको उनकी कोई और विशेषताएं लग रही हो तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर तीन पर आ जाते हैं कि नीचे दिए गए वाक्यों को बोलकर पढ़िए और दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर उनके सामने सही का चिन्ह लगाइए। तो देखिए हमारे पास तीन सेंटेंस है। पहला लिखा है कि बाजार में नारियल का क्या भाव था, तो बाजार में नारियल कितने रुपए का मिल रहा था, दो रुपए का मिल रहा था। ठीक है, नाव वाले ने उन्हें कहाँ जाने की सलाह दी, नाव वाले ने कहाँ भेजा था, बगीचे में भेजा था। और फिर भीखू भाई को सौ रुपये देने का प्रस्ताव किसने रखा, घुड़सवार ने रखा था।
ठीक है, चलिए अब आते हैं प्रश्न नंबर चार पर। पाठ में आए निम्नलिखित शब्दों को अपने वाक्यों में प्रयोग की लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर दो वर्ड दिए हुए हैं, दो शब्द दिए हैं, इनके हमें वाक्य बनाने हैं। पहला है विनती यानी रिक्वेस्ट करना, ठीक, और दूसरा है कोलाहल यानी बहुत ज्यादा शोर मचना। तो इनसे आपको कोई भी दो वाक्य बनाने हैं। देखिए उदाहरण के तौर पर मैंने वाक्य बनाए हैं। पहला जो हमारा सेंटेंस है वो विनती शब्द से है। तो क्या सेंटेंस है कि मैंने राम से बहुत तेज ना दौड़ने की विनती की। ठीक है, दूसरा हमारा जो शब्द था वो था कोलाहल। तो हम क्या लिख सकते हैं कि त्योहारों के दिन चारों तरफ कोलाहल फैला रहता है, यानी बहुत ही शोर रहता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न नंबर पांच में पूछ रहा है, बच्चों लॉकडाउन के बाद अभी धीरे धीरे अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हो गई है। मान लीजिए कि ऐसे में आपको अपनी बुआ जी की शादी में किसी ऐसी जगह जाना पड़ रहा है जहां मोबाइल नेटवर्क कम होने के कारण आप फोन द्वारा विद्यालय का कार्य करके नहीं भेज पाएंगे। यह कारण बताते हुए अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्या जी को एक सप्ताह के अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र लिखिए। इसके लिए आप संकेत पेटी में दिए गए शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर वो क्या कह रहा है कि आपको अपनी बुआ जी की शादी में जाने के लिए छुट्टी लेनी पड़ेगी स्कूल से। ठीक है, तो अभी तो आपका काम ऑनलाइन चल रहा है तो आप अपने फ़ोन से भेजते हैं, तो लेकिन जहाँ आप जा रहे हैं वहाँ पे फ़ोन का नेटवर्क नहीं रहता। तो यानी आपको अपने स्कूल के प्रधानाचार्य या प्रधानाचार्य यानी अपने स्कूल के प्रिंसिपल को लेटर लिखना है कि आप एक सप्ताह यानी एक हफ्ता जो है आप काम नहीं भेज पाएंगे। तो देखिए उदाहरण के तौर पर मैंने एक लेटर लिख दिया है, आप इसी तरीके से अपना लेटर भी लिख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आपको लेटर यहाँ पर लिखना है। सबसे पहले आप शुरू करेंगे सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य जी। तो देखिए अगर आपका लड़कों वाला स्कूल है, बॉयज स्कूल है, और आपके स्कूल के प्रिंसिपल कोई मेल टीचर है, कोई आदमी है, तो आप क्या लिखेंगे, श्रीमान प्रधानाचार्य जी। लेकिन अगर आपका गर्ल्स स्कूल है, आपके स्कूल में फीमेल प्रिंसिपल है, ठीक है, यानी कोई औरत है, तो आप क्या लिखेंगे, श्रीमती प्रधानाचार्य। ठीक है, देखिए प्रधानाचार्य और प्रधानाचार्य यही फर्क होता है। अगर आपके मेल टीचर है तो प्रधानाचार्य, फीमेल टीचर है तो प्रधानाचार्य। सर्वोदय बाल, अगर आपका बच्चों लड़कों वाला स्कूल है तो सर्वोदय बाल विद्यालय, लड़कियों वाला स्कूल है तो सर्वोदय बालिका विद्यालय। ठीक है, आप अपने हिसाब से अपना आंसर लिख लेंगे। फिर क्या है, रोहिणी दिल्ली पिचासी। तो इस तरीके से आप अपने स्कूल का एड्रेस लिखेंगे। ठीक है, मैंने तो यहाँ पर कोई भी एग्जांपल ले लिया, जैसे मान लीजिए मेरा स्कूल रोहिणी में है तो मैं क्या लिखूंगा, रोहिणी दिल्ली पिचासी। अगर आपका स्कूल कहीं और है तो आप यहाँ पर अपना स्कूल का एड्रेस लिखेंगे। चलिए फिर क्या है, विषय, यानी आप ये बताएंगे कि आप ये जो लेटर है ये क्यों लिख रहे हैं। तो विषय क्या है कि बुआ जी की शादी के लिए छुट्टी का आवेदन। जो आप कर रहे हैं इस प्रिंसिपल को, आप एक रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आप आवेदन कर रहे हैं कि हमें छुट्टी चाहिए। चलिए फिर महोदय, यानी अगर आपके स्कूल का मेल प्रिंसिपल है तो महोदय, नहीं फीमेल है तो महोदया। ठीक है, फिर क्या लेटर लिखना शुरू कर देंगे। मैं निवेदन करता हूं कि मैं आपके विद्यालय का चतुर्थ श्रेणी यानी फोर्थ क्लास का छात्र हूँ। मुझे अपनी बुआ जी की शादी में शामिल होने के लिए एक हफ़्ते के लिए अपने गाँव जाना है। उस क्षेत्र में कोई मोबाइल नेटवर्क नहीं है और इसी कारण मैं अपना होमवर्क नहीं भेज पाऊँगा। इसलिए मैं आपसे एक हफ़्ते, देखो यहाँ पर मैंने ब्रैकेट की जगह छोड़ रखी ना, यहाँ पर आप डेट भी लिख सकते हैं, जैसे 18 से मान लीजिए मुझे 25 तक की छुट्टी चाहिए तो आप इस ब्रैकेट में अपना डेट भी लिख सकते हैं कि मुझे 18 फरवरी 2021 से 25 फरवरी 2021 तक के लिए आप यहाँ पर हफ़्ते का यानी समय और डेट भी बता सकते हैं चाहे तो। या फिर आप सीधा सीधा लिख सकते हैं कि मैं आपसे एक हफ़्ते का अवकाश प्रदान करने का अनुरोध करता हूँ। देखिए, आप प्रिंसिपल तो आप उनसे सिर्फ़ अनुरोध ही कर सकते हैं, रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए मैं आपका हमेशा आभारी रहूँगा। फिर आप क्या लिखेंगे, आपका आज्ञाकारी छात्र। फिर आप यहाँ पर अपना नाम, अपना कक्षा, अपना रोल नंबर और यहाँ पर डेट भी ज़रूर ज़रूर लिखेंगे कि आप ये लेटर किस डेट को लिख रहे हैं। जैसे मान लीजिए आप ये अठारह की Worksheet है तो आप अट्ठारह फरवरी लिखेंगे, अट्ठारह फरवरी 2021, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये लेटर लिखना है अपने स्कूल के प्रिंसिपल को। आप चाहे तो यही लिख सकते हैं या फिर इसको थोड़ा सा फेरबदल करके भी आप लिख सकते हैं। चलिए, इसके अलावा और आपको क्या करना है, इसके अलावा आपको अपनी हिंदी की अभ्यास पुस्तिका में से पेज नंबर 138 और 145 भी इसी तरीके से करना है।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।